Hello friends, good evening. मैं हूं आपका दोस्त Sandeep Swami और आप देख रहे हैं helping hand help for betterment. दोस्तों, अगर आप किसी प्रकार का ऑनलाइन कैफे या ऑनलाइन स्टोर चलाते हैं तो आज की वीडियो आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह से सहज जन सेवा केंद्र है उसका पोर्टल ले सकते हैं। सहज जन सेवा पोर्टल से ही आप सीएससी की तरह ही सारी सेवाओं का लाभ ले सकते हैं। इसके तहत आप कैश विड्रॉल कर सकते हैं, नया अकाउंट ओपन कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट कर सकते हैं। इसी के साथ में आप आधार कार्ड से भी कैश डिपॉजिट और कैश विड्रॉल कर सकते हैं। इसके साथ में आप यहाँ पे पैन कार्ड, आधार कार्ड और जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास सब तरह के सर्टिफिकेट बना सकते हैं। तो आज की वीडियो आपको बताने वाला हूँ किस तरह से आपको सहज जन सेवा केंद्र के लिए अप्लाई करना है, किस तरह से आपको वो पोर्टल मिलने वाला है। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक कंप्लीट देखिएगा। परंतु इससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और बेल नोटिफिकेशन प्रेस कीजिए। इसी के साथ में वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, अगर आप सहज जन सेवा केंद्र का पोर्टल लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को ओपन करना है। जैसे आप लिंक ओपन करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना रहेगा। रजिस्ट्रेशन से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको कौन-कौन सी सर्विस मिलने वाली है। तो यहाँ पे जो सहज कॉर्पोरेट का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं तो आपको यहाँ पे कौन-कौन सी सर्विस मिलने वाली है इसका बेनिफिट आप यहाँ से देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे दिया गया है कि जो गवर्नमेंट की तरफ से पैन कार्ड है, फास्टैग है, वो आप यहाँ से बना सकते हैं। और इसी के साथ में आप यहाँ पे बैंकिंग से रिलेटेड सारी सर्विस का बेनिफिट ले सकते हैं, जैसे अकाउंट ओपनिंग करना, आरडी करना, एफडी करना, कैश डिपॉजिट विड्रॉल करना, इस तरह की सभी सर्विस का बेनिफिट आप यहाँ से ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे सहज सुरक्षा के अंदर आप देख सकते हैं, लाइफ इंश्योरेंस कर सकते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस कर सकते हैं, व्हीकल्स का इंश्योरेंस आप यहाँ से कर सकते हैं। और इसके साथ ही आप यहाँ पे बहुत सारी और भी सर्विस है जिनका बेनिफिट यहाँ से ले सकते हैं, जो कि आपको सीएससी पोर्टल पे मिलने वाली है। तो यहाँ पे आप सर्विस का बेनिफिट लेने के लिए, अर्निंग करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, होम पेज पे वापस से जाना रहेगा और आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है उसकी कंप्लीट डिटेल मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप होम पेज पे आ जाते हैं, रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक करना रहेगा। तो जैसे आप रजिस्ट्रेशन के पेज पे क्लिक करते हैं आपके पास तीन ऑप्शन आ जाते हैं। फर्स्ट है न्यू रजिस्ट्रेशन करना, जहाँ से आप एक नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके बाद में जो दूसरा ऑप्शन आपको दिया गया है, जहाँ से आप अपना रजिस्ट्रेशन अगर आपने ऑलरेडी कर रखा है उसका स्टेटस आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तीसरा है कंटिन्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन, अगर किसी कारण से आपने रजिस्ट्रेशन बीच में छोड़ दिया है तो उसको आप कंटिन्यू रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करके कंप्लीट कर सकते हैं। तो अब अपन बात करते हैं न्यू रजिस्ट्रेशन की। तो सिंपली न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक कर देते हैं। जैसे आप क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पे आपको एंट्री टाइप के अंदर इंडिविजुअल के ऊपर ही रहने देना है। उसके बाद में आपको सहज मित्र का ऑप्शन है उसको सेलेक्ट रहने देना है। इसके अंदर आपको कोई भी चेंजेस नहीं करना है।
उसी के साथ में आपको नेक्स्ट जो ऑप्शन आता है एरिया, तो यहाँ पे आप रूरल एरिया से है, ग्रामीण या शहरी क्षेत्र जो भी आपके अकॉर्डिंग है उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद में आपके सामने नीचे दो ऑप्शन आते हैं, mention your PM distributor ID और रेफरल सहज मित्र आईडी। तो ये दोनों अगर आपके पास नहीं है तो इसको आप यहाँ पे खाली छोड़ सकते हैं और सिंपली कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे कंटिन्यू के बटन पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपके सामने नीचे कुछ एक ऑप्शन और आ जाते हैं जहाँ पे आपको अपनी पर्सनल डिटेल एंटर करनी है। तो सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पे एंटर करना रहेगा। जैसे आप मोबाइल नंबर एंटर कर देते हैं उसके बाद वेरीफाइड नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपने जो नंबर अभी एंटर किया है उसके ऊपर एक ओटीपी आता है जो कि आपको यहाँ पे एंटर करके कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना है। तो जैसे आपने यहाँ पे ओटीपी एंटर कर देते हैं, कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करते हैं, आपका जो नंबर है वो वेरीफाई हो जाता है। उसके बाद में आपसे व्हाट्सअप नंबर पूछा जाता है। अगर आपके पास व्हाट्सअप नंबर कोई अलग नंबर से है तो यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, अदरवाइज सेम है तो आपको यहाँ पे सेम एज प्राइमरी नंबर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसी के साथ में आपको अपनी Email आईडी है वो आपको यहाँ पे एंटर करनी रहेगी और चेक अवेलेबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपका जो अल्टरनेट मोबाइल नंबर अगर आपके पास है तो वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, इसके अलावा आप छोड़ सकते हैं। नीचे आपके यहाँ पे आप पैन कार्ड अपलोड करने का एक ऑप्शन आता है जहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड है वो स्कैन करके अपलोड करना रहेगा। तो जैसे आप पैन कार्ड अपलोड कर देते हैं इसका जो डाटा है वो ऑटोमेटिकली फेच हो जाता है। आपका जो पैन कार्ड नंबर है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाता है, आपको मैनुअली एंटर करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। इसके बाद में आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना रहेगा। आप जैसे ही आप नीचे आते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके पैन कार्ड में जो भी आपकी डिटेल अवेलेबल थी, आपका नाम था, वो सब डिटेल आपकी यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाती है। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है, उस चीज़ को क्रॉस वेरीफाई कर लेना है। यहाँ पर जो चीज़ें नहीं अवेलेबल है इनको आपको सिंपली फिल करना है। जैसे आपका सरनेम के आगे मिस्टर मिसेज है वो आपको लगाना रहेगा। आपका जेंडर आपका यहाँ पे एम्प्टी आ रहा है तो जेंडर आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना रहेगा। जैसे आप यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर देते हैं उसके बाद में आपका मटेरियल स्टेटस क्या है, मैरिड अनमेरिड है, उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद में आपकी जो नेशनलिटी है वो ऑटोमेटिकली आपकी इंडियन आ चुकी है तो इसको आपको कंटिन्यू रखना है। उसके बाद में आपकी डिटेल चेक करने के बाद आपको नीचे सेव एंड कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना रहेगा। तो जैसे आप यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आने वाला है। इस पेज के अंदर आपको सबसे पहले आपकी फ़ोटो है वो अपलोड करनी रहेगी। तो आपको यहाँ पे एक पासपोर्ट साइज स्कैन करके फ़ोटो रखनी है जिसको आपको ब्राउज़र से अपलोड कर देनी है। जैसे आप यहाँ पे फ़ोटो अपलोड कर देते हैं उसके बाद में आपको अपलोड के बटन पे क्लिक करना है, आपकी फ़ोटो यहाँ पे सक्सेसफुली अपलोड हो जाती है। उसी के साथ में आपके पास नीचे एक ऑप्शन आता है जहाँ पे आपका एड्रेस प्रूफ है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो सबसे पहले एड्रेस प्रूफ के अंदर आपका डॉक्यूमेंट लिस्ट के अंदर से डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैंने जैसे आधार कार्ड को सिलेक्ट कर दिया है तो यहाँ पे आधार कार्ड को अपलोड कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्मेट में या एक्सएमएल में या voter ID card, passport size, driving licence जो भी आपके पास है वो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं।
तो यहाँ पे मैंने जैसे आधार कार्ड को सिलेक्ट किया है, उसके बाद अपलोड आधार कार्ड के ऑप्शन पे जाता हूँ, ब्राउज़र से आधार कार्ड अपडेट कर देता हूँ। यहाँ पे जैसे ही आधार कार्ड अपडेट अपलोड कर देते हैं, उसके बाद में आप देख सकते हैं आपका जो आधार कार्ड नंबर है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे फेच हो चुका है। आधार कार्ड से रिलेटेड जितना भी डाटा है, जितनी भी आपकी पर्सनल डिटेल है, वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली फेच हो जाती है। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपका जो एड्रेस है वो भी ऑटोमेटिकली आ चुका है आधार कार्ड के अकॉर्डिंग। इसमें जो भी एड्रेस आपका नहीं है उसको आपको यहाँ पे सिंपली फिलअप करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो सिटी, टाउन, ग्राम पंचायत है वो डिटेल आपकी खाली है, तो सिंपली इसको आपको मैनुअली फिलअप करना है। अदर डिटेल को आपको सिंपली चेक करना रहेगा। डिटेल चेक करने के बाद आपको यहाँ पे सिटी, टाउन, ग्राम पंचायत है वो एंटर कर देना है। उसके बाद आपको नीचे ब्लॉक का ऑप्शन भी खाली दिखाई दे रहा होगा, तो सिंपली आपका जो भी ब्लॉक है, जिस ब्लॉक के अंदर आप आते हैं उस ब्लॉक को यहाँ से सिलेक्ट कर देना है। उसी के साथ में आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना रहेगा। तो सबसे पहले यह सारी डिटेल आप यहाँ पे मैनुअली एंटर कर देंगे। उसके बाद आप जैसे ही स्क्रॉल डाउन करेंगे आपको यहाँ पे एंटर लोटीट्यूड और लॉन्गिट्यूड का एक ऑप्शन आता है जो कि आपको यहाँ पे एंटर करना रहेगा। तो यहाँ पे सिंपली क्या करना है, आपको गेट करंट लोकेशन का ऑप्शन है, इसको सिलेक्ट करना है। जैसे आप गेट करंट लोकेशन के ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो आप जिस भी कंप्यूटर सिस्टम से काम कर रहे हैं अभी, जहाँ से भी आप लॉगिन आईडी बना रहे हैं, उसकी लोकेशन ऑटोमेटिकली यहाँ पे फेच हो जाती है। तो यहाँ पे जैसे ही लोकेशन को आप फेच कर देते हैं उसके साथ ही आपकी यहाँ पे डिटेल है, जहाँ पे भी आपकी शॉप है, जिस लोकेशन से आप ये कर रहे हैं वो चीज़ आपकी यहाँ पे रजिस्टर हो जाती है। इसके बाद में आपको रिव्यू एंड सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हैं आपके सामने जो आपका रजिस्ट्रेशन पेज है उसका रिव्यू आ जाता है, जिसको कि आपको यहाँ पे सिंपली वेरीफाई कर लेना है। जैसे आप इसको वेरीफाई कर लेते हैं उसके बाद में आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे आप स्क्रॉल डाउन करके सारी डिटेल को क्रॉस चेक कर लेते हैं तो आपको नीचे सबमिट के बटन पर क्लिक करना रहेगा। और अगर आपके फॉर्म के अंदर, प्रीव्यू के अंदर कोई भी आपको चेंजेस करने की ज़रूरत लग रही है तो आप सिंपली एडिट के बटन पे क्लिक करके उसको एडिट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको सिंपली क्या है, इसको सबमिट कर देना है। तो यहाँ पे आपने जैसे ही अपनी डिटेल क्रॉस चेक कर ली है उसके बाद आप सबमिट के बटन पे क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने एक नया पॉपअप ओपन हो जाता है, जिसके अंदर आपकी जो आईडी है वो आपके सामने आ जाती है। आपका जो सहज मित्र का आईडी है वो आपको यहाँ पे मिल जाती है। उसी के साथ में आपको कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज आ जाता है, congratulation registration form submitted successfully, और आपकी जो आईडी है कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे मिलने वाली है। तो सिंपली आपको क्या करना है, इस आईडी को कॉपी कर लेना है या फिर इसका स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं उसके सात से आठ दिन के अंदर आपने जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं उनका वेरिफिकेशन किया जाएगा। और इसके अलावा आपने आपकी जो लोकेशन दी है उस लोकेशन पर सहज मित्र की तरफ से कोई अधिकारी आते हैं उसको वेरीफाई करते हैं। जैसे आपका ये वेरिफिकेशन हो जाता है उसके बाद में आपको सहज मित्र की जो आईडी और पासवर्ड है वो आपको दे दिया जाएगा। आईडी और पासवर्ड मिलने के बाद आप अपना सहज मित्र के थ्रू गवर्नमेंट की सर्विस है उनका बेनिफिट लेके अपनी अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। आपके रजिस्ट्रेशन का स्टेटस आप किस तरह से चेक कर सकते हैं, तो सिंपली इसको पॉपअप को यहाँ से क्लोज कर देना है। उसके बाद में आपको ऊपर रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है, नाउ रजिस्ट्रेशन स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो जैसे आप नाउ रजिस्ट्रेशन के स्टेटस पर क्लिक करते हैं, आपका जो रजिस्ट्रेशन आईडी आपको अभी मिली थी उसको एंटर कर देना है। उसके बाद आपको सबमिट करना है। जैसे आप सबमिट करते हैं, आपकी आईडी अगर आपके पास अप्रूव्ड हो जाती है तो आपको नीचे अप्रूव्ड का ऑप्शन दिखाई दे जाता है। अगर आपकी यहाँ पे कैंसिल होती है, कैंसिल्ड आ जाता है। पेंडिंग होती है तो आपको यहाँ पे पेंडिंग दिखाई दे जाती है। तो यहाँ पे जैसे आपकी अप्रूव्ड हो जाती है, आपको सिंपली सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद में आपको होम पेज पे आ जाना है। जैसे आप होम पेज पे आते हैं, आपको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देता है। तो आपको जो अधिकारी की तरफ से लॉगिन आईडी और पासवर्ड मिलते हैं उसके थ्रू आप यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद आपका डैशबोर्ड कुछ इस तरह से आने वाला है। यहाँ पर आपको जो वॉलेट दिखाई दे रहा है उस वॉलेट में आपको रिचार्ज करना रहेगा और आपका जो कमीशन है वो इसी वॉलेट में आता रहेगा। इसी के साथ में आपको यहाँ पे आपकी डिस्ट्रीब्यूटर आईडी भी मिल जाती है, जहाँ से आपको अपने डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग मूल निवास जाति प्रमाण पत्र आप यहाँ से बना सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे बहुत सारी सर्विस के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, जिनसे आप अपनी सर्विसेज का ऑप्शन देके आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को फॉलो करके आपकी जो सहज मित्र की आईडी है वो ले सकते हैं। आज की जानकारी बस इतनी ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।
दोस्तों, सहज जन सेवा केंद्र से जुड़ी ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताइएगा। अपने फैमिली फ्रेंड्स में SHARE कीजिएगा ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले सके, अच्छी खासी अर्निंग कर सके। इसी के साथ में आपने अब तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और बेल नोटिफिकेशन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। जय हिंद, जय भारत।